सुप्रभात बच्चों, आज के इस अनुभाग में आपको कवि अथवा लेखक का जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय का फॉर्मेट समझाया जाएगा। यह प्रश्न मुख्यतः इलेक्टिव वाले बच्चों के लिए है, लेकिन साथ ही साथ कोर के बच्चों से भी ये अपेक्षा है कि वो इस फॉर्मेट को सीखेंगे और जब भी आपकी पुस्तक का कोई भी पाठ आपको पढ़ाया जाएगा, तब आप पाठ के प्रश्नोत्तर से पहले उस पाठ के लेखक अथवा कवि का जीवन परिचय अपनी नोटबुक में अवश्य लिखेंगे। तो आज का उपविषय इस प्रकार है। पहला यह है कि यह प्रश्न जो आता है वो विकल्प के साथ आता है। विकल्प में आपको दो कवियों के नाम और दो लेखकों के नाम, दो कवियों उसमें भी आपको आंतरिक विकल्प मिलेगा और दो लेखकों में भी आंतरिक विकल्प मिलेगा, बीच में यानी अथवा लिखा हुआ होगा, और फिर दो कवि ऊपर और उसके बाद में दो लेखक नीचे, उनके बीच में भी अथवा लिखा हुआ मिलेगा। तो कुल मिलाकर के आपको चार विकल्प मिलते हैं, दो कवियों के और दो लेखकों के। उनमें से केवल आपको एक का ही साहित्यिक परिचय, जीवन परिचय लिखने को कहा जाएगा और यह प्रश्न जो होगा वो पाँच अंक का होगा। तो इनमें से आप केवल एक कवि अथवा एक गद्य लेखक का चयन करेंगे। यदि आप कवि का चयन करते हैं तो जीवन परिचय और साहित्यिक परिचय के साथ साथ आपको उसकी काव्यगत विशेषताएँ भी लिखनी हैं। और यदि गद्य लेखक का चयन करते हैं, निबंधकार का चयन करते हैं, तो भाषागत विशेषताएँ आपको लिखनी होंगी। यानी कवि के संदर्भ में आपको काव्यगत विशेषताओं का और गद्य लेखक के संबंध में आपको भाषागत विशेषताओं का उल्लेख करना होगा। फिर आते हैं आपके हेडिंग फॉर्मेट में। सबसे पहला जो हेडिंग आपका होगा वो जीवन परिचय का होगा। जीवन परिचय में क्या होगा? उस कवि अथवा लेखक का नाम, जन्मतिथि, जन्म की तिथि अगर बिल्कुल सही नहीं मालूम तो आप उसका वर्ष का उल्लेख करेंगे, जन्म स्थान का उल्लेख करेंगे, जन्म स्थान के साथ में राज्य के नाम का भी उल्लेख करेंगे। उस कवि अथवा लेखक के माता पिता का नाम ये उल्लेख करेंगे। आरंभिक शिक्षा कहाँ हुई, कैसे हुई, किस माहौल में हुई और उच्च शिक्षा के लिए वो कहाँ गए, इस बात का उल्लेख करेंगे। और उस कवि या लेखक के जीवन से जुड़ी जो प्रमुख घटनाएँ हैं उनका विवरण भी आप उसके जीवन परिचय में देंगे। दूसरा हेडिंग साहित्यिक परिचय का होगा। साहित्यिक परिचय का मतलब ये हो गया कि हिंदी साहित्य में वह लेखक अथवा कवि कैसे आया, किस प्रेरणा के कारण आया, उसकी रुचि का कारण क्या था, वो किन किन लोगों से प्रेरित होकर के इस साहित्यिक क्षेत्र में आया, किन किन संस्थाओं के साथ में उसका लगाव था, किन साहित्यिक संस्थानों के साथ वो किस रूप में जुड़ा और किन समाचार पत्र अथवा पत्रिकाओं का उन्होंने अपने जीवन काल में संपादन किया। ये सारी जानकारियाँ आपको साहित्यिक परिचय के अंतर्गत देनी है। तीसरा जो हेडिंग होगा वो प्रमुख रचनाओं का होगा। आपको उस कवि अथवा लेखक के द्वारा लिखी गई सभी पुस्तकों का विवरण देना और साथ ही साथ जो पुस्तक है उसकी विधा का नाम भी लिखना है कि वो उपन्यास है या वो कहानी संग्रह है या वो काव्य संग्रह है या वो निबंध संकलन है। साथ ही साथ उन पुस्तकों के नाम के साथ में आपको ये विवरण भी देना होगा। उसके बाद अगला जो उपशीर्षक होगा वो आपका होगा उस कवि अथवा लेखक को मिलने वाले पुरस्कार और सम्मान। कवि या लेखक को मिलने वाले पुरस्कारों और सम्मान का विवरण आपको इस उपशीर्षक के अंतर्गत देना होगा। साथ ही ये भी बताना होगा कि पुरस्कार या सम्मान देने वाली संस्था का नाम क्या है और ये भी बताना होगा कि पुरस्कार या सम्मान उनकी किस रचना पर या साहित्य के क्षेत्र में उनके किस योगदान पर उन्हें मिला है। साथ ही साथ आप उसमें पुरस्कार सम्मान का वर्ष का उल्लेख अवश्य करेंगे कि किस वर्ष, किस पुस्तक पर या किस योगदान के कारण वो पुरस्कार या सम्मान उस कवि या लेखक को मिला। उसके बाद आपका आता है काव्यगत अथवा भाषागत विशेषताएँ। ये पहले ही उल्लेख हो चुका है कि अगर आपने कवि का चयन किया, यानी आपके पाठ्यक्रम में उस व्यक्ति विशेष के द्वारा कविताएँ लिखी गई हैं, तो आपको उसकी काव्यगत विशेषताओं का परिचय देना है। और यदि आपको पता है कि वो प्रोज लिखता है, आपके सिलेबस के हिसाब से एक प्रोज राइटर है, तब आपको उसकी भाषागत विशेषताओं का उल्लेख करना है।
तो अब आपके पास में यहाँ इस हेडिंग के लिए, पांचवें हेडिंग के लिए दो विकल्प खुलते हैं कि आप उसमें काव्यगत विशेषताओं का उल्लेख करें या भाषागत विशेषताओं का उल्लेख करें। तो जैसा भी रचनाकार है आपके पाठ्यक्रम में उसकी चयनित रचना के आधार पर आप काव्यगत विशेषताएं अथवा भाषागत विशेषताओं से संबंधित हेडिंग का चयन करेंगे। उसके बाद छठवां जो उपशीर्षक आता है वो आता है हिंदी साहित्य में स्थान। तो जाहिर सी बात है कि जिस व्यक्ति का आप जीवन परिचय लिख रहे हैं वह कोई अनजान व्यक्ति नहीं है, बल्कि हिंदी साहित्य में वह आपकी पाठ्य पुस्तकों तक आया, इसलिए कोई बड़ा उसका योगदान होगा। तो साहित्य में उसको सम्मान की दृष्टि से हम देखते हैं, क्योंकि उन्होंने साहित्य को समृद्ध किया। इसलिए हम इस उपशीर्षक के अंतर्गत उस व्यक्ति विशेष की प्रशंसा करेंगे, उनके योगदान का उल्लेख करेंगे और साहित्य में स्थान उनको देंगे। उसके बाद सातवां उपशीर्षक, अंतिम उपशीर्षक, निधन। बच्चों, केवल उसी कवि अथवा लेखक, कवयित्री अथवा लेखिका के निधन का उल्लेख करें जिसका वास्तव में निधन हुआ हो। पाठ्यक्रम में कुछ कवि या लेखक, कवयित्री या लेखिकाएं ऐसी भी हो सकती हैं जिनका निधन नहीं हुआ हो। तो ऐसे ही आप हेडिंग मत डाल लेना कि उनके जीते जी उनको मार दो। तो निधन केवल उनका लिखना है जिनका हुआ हो, अन्यथा इस उपशीर्षक को आप बिल्कुल ना लिखें। और यदि हुआ है निधन तो फिर आप उसमें तिथि अथवा वर्ष और उस स्थान का उल्लेख करें जहाँ पे निबंध हुआ, निधन उनका हुआ है। ठीक है बच्चों, आज का उपशीर्षक ये पूरा हो जाता है आपका। घर पर रहें, स्वस्थ रहें और अपेक्षा करते हैं कि इलेक्टिव के बच्चे तो इसको करेंगे ही करेंगे। इलेक्टिव के बच्चों के लिए तो ये अनिवार्य है करना। जो कोर वाले बच्चे हैं, आधार वाले बच्चे हैं, वो भी प्रत्येक पाठ के आरंभ में, पाठ शुरू होने से पहले उस पाठ के लेखक अथवा कवि का जीवन परिचय इन उपशीर्षकों के अंतर्गत अवश्य लिखेंगे। धन्यवाद।